अमेरिका ने आतंकी संगठन लश्कर-ए-तैयबा के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करते हुए लश्कर की छात्र शाखा अल मुहम्मदिया स्टूडेंट्स को आतंकी संगठन करार दिया है। इसके साथ ही अमेरिका ने छात्र शाखा के दो वरिष्ठ नेता मोहम्मद सरवर और शाहिद महमूद पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। अमेरिकी विदेश विभाग के मुताबिक लश्कर कई बार अपने नाम बदल चुका है और प्रतिबंधों से बचने के लिए मुखौटे के तौर पर नए नए संगठन बनाता रहा है। इस तरह से अल मुहम्मदिया स्टूडेंट्स भी इसकी छात्र शाखा है, जो साल 2009 में गठन के बाद से लश्कर के सहयोगी संगठन के तौर पर काम कर रहा है। इसके साथ ही लश्कर के बड़े नेताओं के साथ मिलकर यह छात्र शाखा युवाओं की भर्ती करने और अन्य गतिविधियों में शामिल रहा है। हालांकि लश्कर को अमेरिका 2001 में ही आतंकी संगठन घोषित कर चुका है। आपको बता दें कि अमेरिका की ओर से आतंकवादी घोषित किए जाने के बाद मोहम्मद सरवर और शाहिद महमूद पाकिस्तान में रहते हैं और संगठन के लिए फंड जुटाने से लेकर ऑपरेशन को अंजाम देने के काम में शामिल है। बताया जाता है कि सरवर लश्कर का वरिष्ठ नेता है, जिसने 10 सालों तक पाकिस्तान के लाहौर में रहते हुए कई आतंकी संगठनों का नेतृत्व किया है। इसके साथ ही उसने कई लश्कर-ए-तैयबा के वरिष्ठ नेताओं से संपर्क भी हैं। आपको बता दें कि लश्कर-ए-तैयबा की शुरुआत अफगानिस्तान के कुन्नार प्रोविंस से साल 1987 में हुई थी। आतंकी हाफिज सईद हमेशा इस बात से इनकार करता आया है कि उसके आतंकी संगठन लश्कर से संबंध है, जबकि हकीकत में उसकी अगुवाई में पीओके में लश्कर-ए-तैयबा के कई ट्रेनिंग कैंप्स चल रहे हैं। ऐसे में अब लश्कर की छात्र शाखा के बाद हाफिज सईद के खिलाफ अमेरिका क्या कार्रवाई करेगा, यह देखना बाकी है। देखते रहिए DB live.